सो, आज हम एक कैंटिलीवर बीम की एनालिसिस करते हैं with the help of STAAD Pro, जिसका स्पैन जो है वो फाइव मीटर टेन मीटर है और जो यूडीएल आ रहा है उस पर वो फाइव मीटर पर आ रहा है। जो स्टार्टिंग ऐसे यहाँ से फिक्स बीम से वो फाइव मीटर से यूडीएल स्टार्ट हुआ और यूडीएल की जो वैल्यू है वो टेन किलो न्यूटन पर मीटर है। तो हमारा जो स्पैन है वो टेन मीटर है, यानी कि मीटर में है, और जो हमारा फोर्स है वो किलो न्यूटन में है। तो हम इसे staad की हेल्प से इसको एनालिसिस करते हैं। Now staad pro में सबसे पहले आप क्लिक करोगे न्यू प्रोजेक्ट पे, click on space. Space click करने के बाद आप यहाँ पे नाम दोगे जैसे cantilever, cantilever beam design, हमने यहाँ पे लिख दिया cantilever beam design. उसके बाद यहाँ पे फाइल सेव करनी है, जैसे जहाँ पर भी आप डेस्कटॉप पे एक फोल्डर बना लो, जहाँ पर भी आपको फाइल सेव करनी हो, एज ए डेस्कटॉप पे staad के नाम से एक फोल्डर बनाओ, उस पर आप ये फाइल सेव कर सकते हो। नाउ यहाँ पर लेंथ की यूनिट है, यहाँ फोर्स की यूनिट है। अब लेंथ की यूनिट में जैसे मिलीमीटर, फुट, मीटर, किलोमीटर, तो हमारा जो मॉडल है उसकी जो डायमेंशन है वो मीटर में है, तो हमने यहाँ से मीटर ले लिया, और जो फोर्स है हमारा किलो न्यूटन है। So now click on next, click on finish. Finish करने के बाद यहाँ एक ग्रिड सिस्टम आया, जस्ट मैंने क्लिक ऑन ज़ीरो किया और क्लिक ऑन टेन किया, क्योंकि हमारा टेन मीटर का बीम है। और यहाँ से मैंने स्नैप नोड बीम आइकन से ग्रिड को हाइड कर दिया। ग्रिड को हाइड करने के बाद मुझे अगर इसकी डायमेंशन देखनी है कि टेन मीटर का है, तो यहाँ display node to node distance है। Click on this node, click on this node, ये टेन मीटर का है। अगर इसको मुझे रिमूव करना है तो रिमूव करने के बराबर में यहाँ पे remove all node to node display distance है, क्लिक कर देंगे तो ये ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाएगा। नाउ अब मुझे click on general, click on property करना है। इसका मैंने एक सेक्शन मान लिया कि ये सेक्शन साढ़े चार सौ बाई ढाई सौ का है। So now click on define and define the rectangle section here साढ़े चार सौ बाई ढाई सौ, क्योंकि डायमेंशन मीटर में है तो मैंने point four five by point two five यहाँ दे दिया। Click on add, click on close. Close करने के बाद इस प्रॉपर्टी को इस पर असाइन करना है। Here it is assign to view, assign yes. तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पे यस, आप ये देखेंगे यहाँ पे ये वैल्यू इसके असाइन हो गई। Now go to the three D render view, और रेंडर व्यू में जाएंगे आप तो यहाँ से इसका रेंडर व्यू आ जाएगा। उसके बाद now click on support, Click on create, click on add. Add के बाद अब क्या करना है, यहाँ पे आपको एक पर्टिकुलर नोड को सेलेक्ट करना है। जैसे इस नोड को सेलेक्ट किया आपने और यहाँ असाइन टू सेलेक्टेड नोड की कमांड ले ली, असाइन यस। अगर आप यहाँ असाइन टू व्यू की कमांड लेते तो इस नोड पे भी आ जाती। तो हमें क्या करना है, अगर कैंटिलीवर बनाना है तो एक पर्टिकुलर नोड को फिक्स करना है, तो नोड को सेलेक्ट किया, assign to selected node, assign yes. Now after support, now click on load and definition. Load and definition पे क्लिक किया, लोड केस डिटेल ऐड कर दिया आपने। ऐड करने के बाद यहाँ से हमने डेड लोड लिया और यहाँ से हमने एक डेड लोड ले लिया, डेड लोड, और ऐड कर दिया और क्लोज कर दिया हमने। इस डेड लोड में आपने ऐड किया, ऐड करने के बाद सेल्फ वेट है तो सेल्फ वेट कैसा वर्क करेगा, यहाँ पे minus one downward, downward add किया तो यहाँ पे माइनस वन के का मतलब क्या है कि इट्स अ डाउनवर्ड डायरेक्शन, क्योंकि वाई हमारा कैसा है, अपवर्ड है। नाउ क्लिक ऑन ऐड, और उसके बाद आप क्वेश्चन देखेंगे तो यहाँ पे टेन किलो न्यूटन पर मीटर का लोड है। तो टेन किलो न्यूटन पर टेन किलो न्यूटन पर मीटर का लोड के लिए आपको क्या करना है, click on member load here and give the value of uniform force minus ten in G Y direction. G Y direction में क्यों, क्योंकि डाउनवर्ड एक्ट कराना है, तो क्योंकि वाई अपवर्ड है तो माइनस मैंने डाउनवर्ड की वजह से, या click on add, click on close. उसके बाद सेल्फ वेट को असाइन टू व्यू कर दिया मैंने और यूनिफॉर्म फोर्स को भी असाइन टू व्यू कर दिया। अगर ये देखेंगे यूनिफॉर्म फोर्स तो ये ओवरऑल थ्रू डिस्टेंस पे लग गया, मगर आप न्यूमेरिकल में जाते हैं तो फाइव मीटर पे लग रहा है, यानी कि वो फाइव मीटर स्टार्टिंग पॉइंट से, यानी कि फिक्स पॉइंट से फाइव मीटर छोड़ के लग रहा है। तो अब आप यहाँ क्लिक करो, देखो बीम पे जब क्लिक करोगे तो एक पार्ट आ रहा है इसका ग्रीन, एक हो रहा है ब्लू। तो ग्रीन जो पार्ट है हमारा वो स्टार्टिंग पॉइंट है। तो आप क्या करो, यहाँ पे क्लिक करो यूनिफॉर्म फोर्स पे एडिट करके यहाँ पे वैल्यू फाइव दे दो। D one is a distance from starting point. Now click on change, click on close. तो आप ये देखोगे फाइव मीटर से छोड़कर ये वैल्यू यूडीएल लग गया। उसके बाद now analyse and print, click on add, click on close, analyse, run analyse and save. और आपको फिर गो टू प्रोसेसिंग मोड में जाना है, डन कर देना है और ओके कर देना है। ओके करने के बाद अगर आपको इसका ग्राफ देखना है तो यहाँ बीम है, क्लिक ऑन ग्राफ, तो यहाँ से bending moment, shear force, axial thrust आ जाएगा। अगर आपको रिएक्शंस देखनी है तो नोट्स पे क्लिक करो आप और रिएक्शंस आ जाएंगी यहाँ पे, ये रिएक्शंस की वैल्यू है। और अगर आपको डिस्प्लेसमेंट देखना है तो डिस्प्लेसमेंट आप देख सकते हो। तो एक किस तरीके से आप कैंटिलीवर बीम की एनालिसिस कर सकते हो with the help of STAAD Pro, उसके स्टेप्स मैंने आपको फॉलो करवाए। Thank you.